स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों आज हम बात करेंगे एक ऐसी स्कीम के बारे में जिसके अंदर अगर आपके पास कहीं से लमसम पैसा आया है तो यहाँ पर इस स्कीम के अंदर आप एक बार लमसम पैसे को निवेश करके इस पर एक Monthly Income शुरू कर सकते हैं और इसके अलावा यहाँ पर आप जो पैसा निवेश करेंगे उसकी वैल्यू भी चौदह करोड़ रुपए से ज़्यादा आपको मिल जाएगी। यानी दोस्तों अगर आप एक ऐसे Mutual Fund plan की तलाश में हैं जहां पर आप अपने पैसे को निवेश करके दो बेनिफिट लेना चाहते हैं, एक Monthly Income का और दूसरा लगातार आपके पैसे की वैल्यू बढ़ती रहे, तो दोस्तों एक ऐसा ही HDFC की दमदार स्कीम है जिसके अंदर आप ये दो बेनिफिट एक साथ हासिल कर सकते हैं। अब इसके लिए आपको लाखों रुपए निवेश करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि अगर आप एक बार सिर्फ छः लाख रुपए का निवेश करते हैं तो इस छः लाख से अगले महीने से आपको छः हज़ार छः सौ पचास रुपये की एक Monthly Income सीधे आपके बैंक अकाउंट में आना स्टार्ट हो जाएगी। लेकिन इसके साथ साथ इस छः लाख रुपए की वैल्यू जब आप इस पैसे को वापस लेंगे तो वो भी करीब चौदह करोड़ अठहत्तर लाख रुपए तक हो जाएगी। यानी कि दोस्तों इस Mutual Fund plan के अंदर आप दो बेनिफिट एक साथ ले सकते हैं, एक तो Monthly Income शुरू कर सकते हैं और इसके साथ साथ आप एक बड़ा फंड भी बना सकते हैं। क्योंकि दोस्तों Monthly Income के लिए अगर आप अपने पैसे को bank unity deposit scheme, LIC की स्कीम या फिर post office में निवेश करते हैं तो यहाँ पर आपको ब्याज दर सात साढ़े सात परसेंट से ज़्यादा नहीं मिलती है। जब आप लॉन्ग टाइम तक पैसे को निवेश करते हैं तब भी आपको कोई ज़्यादा बेनिफिट नहीं होता है। लेकिन दोस्तों अगर आप एक दमदार Mutual Fund plan के अंदर पैसे को निवेश करते हैं और आपको एक बड़ा फंड बनाना है तो फिर आपके पास बेहतरीन मौका ये होता है कि यहाँ पर आप कम पैसे निवेश करके उस पर एक इनकम भी शुरू कर सकते हैं और एक बड़ा फंड भी बना सकते हैं। क्योंकि पिछले अगर हम चार पाँच साल की बात करते हैं तो Mutual Funds के अंदर सबसे पॉपुलर ऑप्शन आपको मिले हैं जहां पर लोगों ने पैसे को निवेश करके पिछले कुछ साल में काफ़ी ज़बरदस्त प्रॉफिट पाया है। और दोस्तों अभी भी आपके पास बेहतरीन मौका है जहां पर पैसे को आप निवेश कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों अगर आप एक सही टाइम पर पैसे को निवेश करते हैं एक दमदार Mutual Fund plan के अंदर, तो फिर दोस्तों आप अपने पैसे पर काफ़ी अच्छा बेनिफिट हासिल कर सकते हैं। अब से दस साल पहले भी जिन लोगों ने Mutual Fund plan के अंदर पैसे को निवेश किया उन्होंने दोस्तों एक बड़ा फंड बनाया है। क्योंकि लगातार पिछले दस साल से Mutual Funds के अंदर हमें रिटर्न काफ़ी ज़बरदस्त मिला है। अगर हम एक बड़े करेक्शन की बात कर लें जो दो हज़ार बीस कोरोना लॉकडाउन के टाइम आया था, उसके बाद से दोस्तों अब तक लगातार Mutual Funds के अंदर हमें शानदार ग्रोथ मिली है। और दोस्तों अभी भी हमारे पास बेहतरीन मौका है पैसे को निवेश करके एक बढ़िया रिटर्न पाने का। क्योंकि जब भी हम Mutual Funds के अंदर पैसे को निवेश करते हैं फिर हमें ये लगता है कि यहाँ पर या तो हमें मंथली बेसिस पर सालों तक पैसा निवेश करना है या फिर हम लमसम पैसा निवेश करके वेट करेंगे तभी हमारे पैसे पर बेनिफिट मिल पाएगा। लेकिन दोस्तों Mutual Funds के अंदर आपको ऐसा ऑप्शन भी मिलता है जहां पर आप अपने पैसे को निवेश करके Monthly Income के साथ एक बड़ा फंड बना सकते हैं। और दोस्तों एक ऐसा ही फंड है HDFC का जिसके बारे में आज हम बात कर रहे हैं। इस फंड के अंदर आप एक Monthly Income भी शुरू कर सकते हैं और अगर आपको एक बड़ा फंड बनाना है तो फिर आप इस टारगेट को भी पूरा कर सकते हैं। वीडियो में पूरी डिटेल समझेंगे और कैलकुलेशन के साथ भी देखेंगे, तो उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट जरूर रहेगी, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। दोस्तों Monthly Income के लिए हमने जो फंड पिक किया है एस डब्ल्यू पी के लिए, दोस्तों ये plan है हमारे पास HDFC का Nifty small cap 250 index fund. दोस्तों ये fund small cap index fund है और यहाँ पर जितना भी पैसा है इस म्यूचुअल फंड plan का वो स्मॉल कैप कंपनी में ही निवेश किया गया है। यहाँ पर दोस्तों लगातार इस फंड ने हमें पिछले 2-3 साल से रिटर्न काफ़ी ज़बरदस्त दिया है। फंड के अंदर एनुअलाइज रिटर्न 53.72% है, जबकि अगर हम एक साल की बात करें तो रिटर्न 47.29%, लास्ट 6 मंथ में फंड के अंदर 12% का रिटर्न और दोस्तों लास्ट 1 मंथ में फंड में करेक्शन की वजह से अभी भी 3.5% का नेगेटिव रिटर्न है, लेकिन अभी 3-4 दिन पहले रिटर्न इसका 8% तक नीचे जा चुका था। लेकिन दोस्तों यहाँ पर हमारे पास मौका बनता है इस फंड के अंदर पैसे को निवेश करने का और यहाँ से एक बड़े फंड बनाने का। तो इसके लिए आपको चूज करना है एस डब्ल्यू पी plan, यानी कि सिस्टमेटिक विड्रॉल plan. इसमें आप जो भी पैसा निवेश कर रहे हैं उस पर आप एक पे आउट ले सकते हैं। अब आपका पैसा कैसे बढ़ता है, कैसे इनकम मिलती है, इसे भी एक बार हम जरूर समझते हैं। दोस्तों यहाँ पर फंड के अंदर अगर हम 6 लाख रुपए का निवेश करते हैं, छह हज़ार छह सौ पचास रुपए की Monthly Income शुरू करते हैं, दोस्तों 24% का रिटर्न अगर हमें यहाँ पर मिलता है और हम अपने पैसे को निवेश करने का जो टारगेट है अगर उसे रखते हैं स्टार्टिंग सिर्फ 6 साल का, तो दोस्तों यहाँ पर हम 6 लाख रुपए का निवेश करके बारह लाख बारह हज़ार रुपये का फंड बनाएंगे और यहाँ पर छह हज़ार छह सौ पचास रुपये Monthly Income के हिसाब से कुल इनकम चार लाख अठहत्तर हज़ार रुपये तक हमें मिल जाएगी। लेकिन अगर हम पैसे को निवेश करते हैं 12 साल के लिए तो फिर हम 6 लाख रुपए का निवेश करके इस फंड के अंदर चौंतीस लाख अड़तीस हज़ार रुपये का फंड बनाएंगे, नौ लाख सत्तावन हज़ार का रिटर्न। दोस्तों अगर हम पैसे को निवेश करते हैं 18 साल के लिए तो फिर हम 6 लाख रुपए का निवेश करके एक करोड़ पंद्रह लाख रुपए का फंड बनाएंगे और छह हज़ार छह सौ पचास रुपये Monthly Income के हिसाब से कुल इनकम चौदह लाख छत्तीस हज़ार। लेकिन दोस्तों अगर हम पैसे को डालते हैं यहाँ पर 24 साल तक के लिए तो फिर हम 6 लाख रुपए का निवेश करके चार लाख नौ हज़ार रुपये का फंड बनाएंगे और छह हज़ार छह सौ पचास रुपये Monthly Income के हिसाब से कुल उन्नीस लाख पंद्रह हज़ार रुपये की इनकम। लेकिन दोस्तों अगर हम 30 साल तक इस दमदार म्यूचुअल फंड plan के अंदर पैसे को निवेश कर देते हैं तो फिर हम इस 6 लाख रुपए से चौदह करोड़ अठहत्तर लाख रुपए का एक बड़ा फंड भी बना चुके होंगे और इसके साथ साथ छह हज़ार छह सौ पचास रुपये की जो इनकम हमें मिल रही है उसके हिसाब से तेईस लाख चौरानवे हज़ार रुपये की कुल इनकम भी हमें मिल जाएगी। क्योंकि दोस्तों अगर हम इस दमदार म्यूचुअल फंड के अंदर पोर्टफोलियो की बात करते हैं तो यहाँ पर पोर्टफोलियो भी इसका काफी स्ट्रॉन्ग है। कुल मिलाकर 250 बेहतरीन कंपनी है फंड के पोर्टफोलियो में जिनमें पैसे को निवेश किया गया है। इसमें अगर हम टॉप होल्डिंग कंपनी की बात करें तो multi commodity exchange of India, Crompton Greaves, C D S, Glenmark pharma, computerised management service और चोलामंडलम फाइनेंस इन्वेस्टमेंट होल्डिंग। यानी यहाँ पर पोर्टफोलियो स्ट्रॉन्ग है। स्मॉल कैप कैटेगरी की कंपनी है सारी जिसमें पैसे को निवेश किया गया है और यहाँ से हमें ग्रोथ और भी एक अच्छी मिल सकती है। एनएवी का प्राइस फंड का भी उन्नीस रुपये बत्तीस पैसे है। फंड के अंदर यूएम है 326 करोड़ रुपए का, एसआईपी में सौ रुपये और लमसम में फंड के अंदर आप पाँच हज़ार रुपये तक निवेश कर सकते हैं। दोस्तों, फंड का इक्विटी में हंड्रेड परसेंट पैसा यूज किया गया है, जबकि इक्विटी सेक्टर लोकेशन की बात करते हैं तो फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर सिक्सटीन परसेंट, हेल्थ केयर में twelve percent, services sector, other sector की company, capital goods, construction, chemical sector और कंज्यूमर स्टेपल के अंदर फंड के पैसे को निवेश किया गया है। यानी जितने भी दमदार सेक्टर हैं इन्हीं में पैसे को डाला गया है। और दोस्तों, इन सभी सेक्टरों में अगर हम ग्रोथ की बात करते हैं तो ये भी हमें काफ़ी बेहतर आने वाले टाइम में मिल सकती है। दोस्तों, फंड का एक्सपेंस रेशियो खर्चा यह है zero point three zero percent का और एग्जिट लोड नील है, जबकि Mutual Funds के अंदर टैक्स बीस परसेंट एक साल से पहले, एक साल के बाद एक लाख पच्चीस हजार से ज्यादा प्रॉफिट पर साढ़े बारह परसेंट का L T C G tax. Fund management team की बात करते हैं तो अरुण अग्रवाल दो हज़ार तेईस से और निर्मल दो हज़ार तेईस से फंड को मैनेज कर रहे हैं। तो दोस्तों, HDFC के इस दमदार Mutual Fund plan के अंदर अगर हम पैसे को निवेश करते हैं तो यहाँ पर हम एक Monthly Income के साथ एक बड़ा फंड भी बना सकते हैं। शॉर्ट टर्म में थोड़ा बहुत करेक्शन मिल सकता है, लेकिन लॉन्ग टाइम में इस दमदार Mutual Funds के अंदर आप अपने पैसे को निवेश करके एक बड़ा फंड आसानी के साथ बना सकते हैं। दोस्तों, वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन होता है तो आप ज़रूर बताइए। अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दें। धन्यवाद।